हेलो फ्रेंड्स, आपके यूट्यूब चैनल MATHS WIZARD में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं कि पीछे मैंने बहुत सारे पॉइंट्स को नोट डाउन किया है, तो उसी के विषय में बात करेंगे, क्या अभी चल रहा है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और आगे आने वाले मंथ्स के लिए आपका क्या प्लान होना चाहिए, उसी के बारे में बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी पॉइंट आपसे मिस ना हो और कोई पॉइंट मतलब आ, कोई भी पॉइंट आपका मिस ना हो और आपका कोई कन्फ्यूजन ना रह जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बहुत ही डिटेल वे में पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कस करते हैं कि टीचिंग सेक्टर में अभी आपका क्या चल रहा है, जो अपकमिंग ईयर आपका स्टार्ट हुआ है, जिसके ऑलरेडी थ्री मंथ्स जो है ओवर होने को है, ठीक है। तो आगे आने वाले समय में क्या हो रहा है, अभी क्या चल रहा है और आपको क्या करना चाहिए, तो चलिए हम लोग बारी बारी से बातचीत करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो बातचीत करने वाले हैं वो हम लोग बातचीत करेंगे टीचिंग अपडेट्स अभी जो 2024 में आपका चल रहा है, 2024 में, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहला जो पॉइंट मैंने नोट डाउन किया है वो BPSC TRE 3.0 exam is over, ठीक है। BPSC Bihar public service commission की तरफ से ये एग्ज़ाम आपका दो ऑलरेडी हो चुका है और अभी ये कंप्लीट नहीं हुआ है, इसमें आपका वन टू फाइव हुआ है और सिक्स टू एट हुआ है और ये कंप्लीट तो हो गया है, लेकिन इसकी चर्चाएं हैं कैंसिल होगी नहीं होगी, तो बीच में जो है मामला अटका पड़ा है। हो सकता है कैंसिल हो जाए, हो सकता है इलेक्शन नज़दीक है तो आ, मतलब जल्दी से ये कुछ करना चाहे तो नहीं भी हो। आ, बहुत सारा कुछ आपका चर्चा मतलब आया भी है कि इसमें चीटिंग हुआ है, ये हुआ है, वो हुआ है। तो फिलहाल मैं इस पर क्या कर सकता हूँ, मैं तो कुछ कर नहीं सकता हूँ, ठीक है। एग्ज़ाम हो सकता है कि ओवर एग्ज़ाम ऐसे री एग्ज़ाम होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इससे क्या होगा, अगर री एग्ज़ाम नहीं होगा तो बहुत सारे जो भी आ, जो मतलब जो भी मतलब एक अच्छे कैंडिडेट नहीं होंगे वो उनका जो है मार्क्स हाई आ जाएगा, मतलब अच्छा आ जाएगा और उनका सिलेक्शन हो जाएगा और फाइनल जो मतलब जो मेहनत करने वाले स्टूडेंट हैं वो रह जाएंगे। तो मेरे स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग एग्ज़ाम कैंसिल होना चाहिए, फिर से री एग्ज़ाम होना चाहिए, बट मेरे कहने से या मेरे नहीं कहने से कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। वो जो होना रहेगा वो होगा, ठीक है। तो आगे क्या होता है वो आपको टाइम बताएगा। तो देखिए आगे क्या होता है। बाकी इसके जो है नाइन टेंथ और आपका इलेवन ट्वेल्थ के एग्ज़ाम पेंडिंग है, तो अगर आप उसके कैंडिडेट हैं तो इसके आप तैयारी करते रहिए, उसके भी एग्ज़ाम बहुत जल्द आपको देखने को मिलेंगे। जैसे आपको देखने को मिल रहा है कि इसका एग्ज़ाम जो है आपको ये अप्रैल में आपको देखने को मिल सकता है, तो आपके पास थोड़ा बहुत टाइम है तो आप अच्छे से इस, इस टाइम को बहुत अच्छे से यूटिलाइज़ कीजिए, सारे चीज़ों को रिवीजन कीजिए, सारे चीज़ों को अच्छे से काम करिए ताकि आपका जो है एग्ज़ाम मतलब अच्छे से निकल जाए। और देखा जाए तो इलेवन ट्वेल्थ में और नाइन टेंथ में बहुत ही मतलब उतना ज़्यादा फाइट नहीं है, फिर भी कितना क्या फाइट है तो आपको इतना अच्छा से मेहनत करना चाहिए कि आपको अपना एक सीट यहाँ से निकाल, क्योंकि कोई भी एग्ज़ाम को आजकल ईजिली वे में लेना सही नहीं है, उसको पूरा सीरियसली वे में और अच्छे से प्रिपेयर होकर के जाना बहुत ज़रूरी है ताकि आपका फाइनली सिलेक्शन हो जाए। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि हम लोग कोई चीज़ को ईजिली वे में ले लेते हैं, जबकि कोई चीज़ हार्ड होता है और थोड़े से चीज़ों के कारण से एक नंबर से दो नंबर से रह जाते हैं और फिर वो उसका मलाल हम लोगों का रह जाता है। तो आपको जो है इसको बिल्कुल भी जो है वो आपको ईजिली वे में नहीं लेना, आपको बहुत ही प्रॉपर वे में इसको तैयारी कीजिए, ठीक है। अब तो ये फ, आ, मतलब एक एक तरह से क्या फॉर्मेलिटी ही हो गया है कि जो भी एग्ज़ाम होगा उसमें आपका हंड्रेड परसेंट जो है वो आ, मतलब ऐसा हो ही नहीं कि आपका क्वेश्चन पेपर वायरल ना हो, क्वेश्चन लीक ना हो, वो कुछ ना कुछ होना ही है, तो वो चीज़ हमारे हाथ में नहीं है। बट आपको इन सब सिस्टम पर भी थोड़ा बहुत विश्वास करना ही होगा और ये मान के चलना होगा कि ये सब थोड़ी बातें होंगी, ठीक है। देखिए अब क्या होगा नहीं होगा उसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता, मैं कोई ऑफिशियल अथॉरिटी ये नहीं हूँ कि मैं जो कुछ बोल दूंगा तो वो बातें सही हो जाएगी और वही सही हो जाएगी, तो इसके विषय में कुछ कहना जो है वो सही नहीं होगा, ठीक है। तो ये बातें हो गई। E M R S two point zero T G T P G T thirty thousand upcoming vacancy, देखिए इसकी चर्चाएं हैं और बात में भी कुछ दम है। आपका पता है कि ऑलरेडी ई एम आर एस जो है आपका वन पॉइंट ज़ीरो मतलब ऑलरेडी पिछले साल इसका एग्ज़ाम ओवर हो चुका और रिज़ल्ट भी आ चुका, और जिसका भी फाइनल सिलेक्शन होना था उसको जो है उसको सिलेक्शन मतलब उसको जो है वो उसको ज्वाइनिंग लेटर भी उसको जो है मतलब मिल गया, सब कुछ अलॉटमेंट लगभग लगभग जो है कंप्लीट हो ही गया है, ठीक है, देखा जाए तो। तो एक्चुअली क्या है कि अभी अभी आपका जो है E M R S Eklavya model residential school school मतलब खुले हुए थे, तो जितने खुले हुए थे उसकी वैकेंसी आई हुई थी और और भी स्कूल खुल रहे हैं। तो देखिए क्या पता है कि अभी इलेक्शन है तो इलेक्शन में कुछ और ये सीटें निकालने के लिए, और देखते हैं कि वैकेंसी जो है इलेक्शन के आसपास ही काफ़ी आती है, तो क्या पता आपको जो है इसकी वैकेंसी के नोटिफिकेशन इस मंथ के लास्ट तक मिल जाए, या आपको अप्रैल में मिल जाए, या मिड अप्रैल में मिल जाए, या, या फिर आपको जो है वो इलेक्शन के ड्यूरेशन में मिल जाए, तो होने के लिए कुछ भी हो सकता है। तो ये भी एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि इतनी अच्छी खासी वैकेंसी अगर टीजीटी और पीजीटी की आती है तो इस केस में आपको जो है मतलब जो भी रह गए हैं किसी कारण से तो उनका सिलेक्शन इस वैकेंसी में हो जाए। तो इसको भी देखते रहिए, अपना पढ़ाई को कंटिन्यूटी में रखिए और आ, वेट करते रहिए, जब फॉर्म फिलअप होगा, जब फॉर्म आएगा तो आपको पता चल ही जाएगा कि सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन आजकल इतना ज़्यादा है कि कहीं ना कहीं से आपको इन्फॉर्मेशन पता चल ही जाता है और मेरे को पता चलेगा तो मैं भी आपको बता दूंगा। लेकिन अभी ये चर्चाएं हैं, इसका कोई ऑफिशियल अपडेट अभी तक आया है, बट अभी उसका जो एग्जामिनेशन कब होंगे, फॉर्म फिलअप कब होंगे, कब स्टार्ट होगा, ये अभी तक कुछ इसका नोटिफिकेशन नहीं आया है। D triple S P T G T P G T exam, देखिए इसके भी फॉर्म फिलअप हुए हैं। D triple S P T G T के भी फॉर्म फिलअप हो गए, D triple S P P G T के भी फॉर्म फिलअप हो गए। तो इसके एग्जाम की बारी देखिए, अभी आप देख सकते हैं कि आपका लोकसभा इलेक्शन है, तो लोकसभा इलेक्शन में आप देखिएगा कि बात यह है कि अब देखिएगा कि मैक्सिमम जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन होते हैं वो मैक्सिमम कहीं ना कहीं काफ़ी से जो है आपका ये इलेक्शन के वर्किंग में जो है वो क्या हो जाते हैं, वो बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट हो जाता है। तो एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाने वाले ऑर्गेनाइजेशन, गवर्नमेंट वाले, गवर्नमेंट ऑफिसर्स, बहुत सारे जो है वो काफ़ी सभी लोग जो है इसमें इंगेज हो जाते हैं। तो इस इलेक्शन पीरियड में जो है कोई भी जो आपका एग्ज़ाम हो गया और और भी बहुत सारा डिफरेंट टाइप का वर्क काम करवाना जो है वो क्या हो जाता है आपका काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो यकीन मानिए कि आपके इसके एग्ज़ाम जो है वो मतलब अप्रैल में, मई में, जून में, मतलब जून तक तो 15-20 जून तक मान के चलिए नहीं होगा। तो इसका जून जो है, इसका एग्ज़ाम जो होगा जून लास्ट तक होगा या फिर आपका जुलाई तक आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसी कोई पॉसिबिलिटी है। तो इसके भी आ, मतलब इसके एग्ज़ाम होंगे आपको मिड जून में या जुलाई में आपको देखने को मिलेंगे। तो आपके पास टाइम है, तो इस इस टाइम का जो है आप बहुत ही अच्छे से यूटिलाइज़ कर सकते हैं। और आ, मतलब आप देख सकते हैं कि डी ट्रिपल एस पी चाहे टी जी टी और पी जी टी का होता है तो उसका उसमें काफ़ी अच्छा खासा फाइट होता है। तो आपको यहाँ से अगर आपको एक सीट निकालना है तो आपको बहुत ही अच्छे से मेहनत करके जो है यहाँ से आपको निकलना होगा और बहुत अच्छे से तैयारी करना। तो देखिए टाइम मैनेजमेंट कीजिए क्या कैसे करना है, ठीक है। तो इसके एग्ज़ाम जो है आपके वो जून या, या फिर आपके जुलाई में ऐसे पॉसिबिलिटी लगाया जा रहा है कि होगा। Chandigarh TGT exam 2024 ऑलरेडी आपको पता है कि ये चंडीगढ़ टीजीटी की वैकेंसी आई हुई थी, आपने भी बहुत सारे लोगों ने फॉर्म फिलअप किया होगा। तो इसके भी डेट जो है अनाउंस हो गए थे, अनाउंस हो चुके हैं। एक्चुअली पिछले ड्यूरेशन में कुछ वीडियोस नहीं आ रहे थे क्योंकि आ, मैंने भी B P S C T three point zero के एग्ज़ाम को फॉर्म फिलअप किया हुआ था, तो मैं भी एग्ज़ाम देने के लिए झारखंड से बिहार गया हुआ था, तो उधर से मैं थोड़ा सा बिजी था, तो इस कारण से इसके रिगार्डिंग मैंने वीडियो आपको बना करके नहीं बताया था, ठीक है। तो मेरे माइंड में भी कन्फ्यूज़न है कि आपका एग्ज़ाम कैंसिल होगा, क्या होगा नहीं होगा, तो मतलब थोड़ा सा उलझन है। तो देखिए क्या होता है। तो इसके भी डेट अनाउंस हो चुके हैं, तो अब डेट अनाउंस हो चुके हैं, आपको फाइनली डेट पता चल चुका है। तो इसको डेट में रख करके अपने सिलेबस क्या है कैसे है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को आधार मान करके अपनी तैयारी स्टार्ट कर दें, ठीक है, ताकि जो है वो आपका एक सीट, यहाँ पर भी सीटें काफ़ी कम है बट आपकी तैयारी अच्छी है तो आप यहाँ से अपनी एक सीट निकाल करके ले जा सकते हैं। तो इसकी भी तैयारी करते रहिए, ठीक है, क्योंकि इसके एग्ज़ाम ऑलरेडी अनाउंस है और टाइम कैसे बीतता है आपको पता भी नहीं चलेगा। BPSC 4.0 टीचिंग वैकेंसी अगस्त सितंबर। आपको पता है कि जब ये साल के शुरुआत में ही हुआ था तो बीपीएससी की तरफ से एक, एक होल ईयर का एक कैलेंडर जारी किया गया था जिसमें ये बताया गया था कि आपका जो है वो एग्ज़ाम होगा टीचर का आपका अगस्त सितंबर में। ये जो अभी टी थ्री थ्री पॉइंट जीरो हुआ था इसको अगस्त में होना था, लेकिन ड्यू टू द इलेक्शन ये आपका मार्च में ही हो गया। तो हो सकता है कि आपको देखने को मिल सकता है, तो इसके लिए भी आप तैयार रहिए, अपने सब्जेक्ट को कंप्लीट करिए। अगर आपने स्टेट क्वालिफाई नहीं किया, स्टेट का फॉर्म फिलअप किया है तो उसके उसको भी तैयारी करिए, उसके सब्जेक्ट को कंप्लीट करिए, ठीक है। तो सब कुछ करिए ताकि जो है आपका मतलब ये चीज़ जो है आने वाला मौका है वो आपसे मिस ना हो, ठीक है। इसको भी आप अच्छे से देखिए, ठीक है। ये भी प्रस्तावित है और ऐसा उम्मीद किया जा रहा है कि ये भी चीज़ होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए इसका भी पॉसिबिलिटी है कि आपका हो ही जाएगा, बाकी होने के लिए तो कुछ भी हो सकता है। NVS KVS teaching vacancy, देखिए मैं अभी कुछ दिन पहले देख रहा था कि आ, ये आपका एनवीएस में नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए ठीक ठाक कुछ कुछ वैकेंसी आपकी आई हुई है। अगर मैं बात करूं, जैसे ऐसा बोला जाता है कि ऐसे बोला जाता है हमेशा कि हमेशा जो है आपका एक साल, दो साल, डेढ़ साल पर खासकर एनवीएस में, केवीएस में जो है वो वैकेंसी आती रहती है। तो पिछले साल और इसमें आपका जो है एनवीएस में आपका ये डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशन की भी आपकी कुछ वैकेंसी आई हुई है टीजीटी पीजीटी की। अगर मैं 2022 की बात करूं, जून जुलाई की बात करूं, तो उसी समय आपका नोटिफिकेशन आया था लिमिटेड डिपार्टमेंटल एनवीएस का, और उसी समय तुरंत आपका जो है वो डायरेक्ट रिक्वायरमेंट का भी नोटिफिकेशन आया था। तो हो सकता है कि दूर 2022 आपका मतलब लगभग लगभग आपके एक से डेढ़ साल हो चुके हैं, तो इलेक्शन है, तो हो सकता है कि आपको एनवीएस में भी कुछ कुछ सीटें पर आपको जो है वैकेंसी देखने को मिल सकती है, ठीक है। ये हो सकता है, ये पॉसिबिलिटी है। और ऐसी भी कुछ कुछ चर्चाएं हैं कि जब भी वैकेंसी आती है केवीएस की तो नॉर्थ ईस्ट की भी वैकेंसी आती है, तो क्या पता उन्होंने एक तो लेट से निकाला था केवीएस का, और आपको पता है कि कितना ज़्यादा जो है झमेला हुआ था केवीएस का, तुरंत का नोटिफिकेशन आना, तैयारी के लिए टाइम भी नहीं मिलना, सिलेबस का चेंज हो जाना, एग्ज़ाम तुरंत हो जाना, रिजल्ट का लेट आना वगैरह वगैरह, बहुत सारी बातें हुई थी।
तो क्या पता हो सकता है कि आपका नॉर्थ ईस्ट का जो है केवीएस का भी नोटिफिकेशन आपको देखने को इस अपकमिंग एक से दो मंथ में आपको देखने को मिले, ठीक है। ये सिर्फ पॉसिबिलिटी है, ये सिर्फ मतलब ऐसा मतलब पिछले रिकॉर्ड को देख, देख देखते हुए ऐसा कहा जा सकता है, बट ये हंड्रेड परसेंट सही नहीं है। तो ऐसा हो भी सकता है। तो बस अपने आप को तैयार रखना है, क्या पता कहाँ से आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाए और उस अपॉर्चुनिटी की उस अपॉर्चुनिटीज़ के लिए अपने आप को रेडी रखना है और रेडी रख करके जो है क्या करना है, एक सीट अपना निकालना है और जल्दी से जल्दी जॉब आपको लेना है, ठीक है। तो ऐसा भी आपको हो सकता है, ये सिर्फ पॉसिबिलिटी है। अगर मैं बोला वो चीज़ आ गई तो सही बात हो गई और नहीं आई तो वो सिर्फ क्या रह गई, पॉसिबिलिटी ही रह गई। तो कंफर्म तो नहीं कर सकता, लेकिन ऐसे ट्रेंडिंग रहा है, ऐसा तो लग रहा है कि एनवीएस आना चाहिए। केवीएस तो अभी तुरंत रिसेंट आया है, तो हो सकता है कि एनवीएस आपको जो है देखने को मिले, ठीक है। बाकी देखिए क्या होता है। Consistency is very very important. देखिए वैकेंसी का आना, वैकेंसी का जाना, एग्ज़ाम का होना, रिजल्ट का पब्लिश होना, ये सब कोई भी चीज़ें हमारे हाथ में नहीं है, ठीक है। ये अपने टाइम पर आती है, अचानक से आती है, अचानक से हो जाती है, इसमें जिसका सिलेक्शन होना रहता है हो जाता है। तो आपको जो है बहुत ही ईमानदारी से, बहुत ही ध्यान से आपको जो है इसका तैयारी करना है और तैयारी करते हुए रहना है। अपने सब्जेक्ट मैटर को ठीक ठाक कीजिए, जनरल पार्ट को ठीक ठाक कीजिए। अगर आप डिफरेंट टीचिंग एग्जाम को देखिएगा तो बहुत सारी चीज़ें आपको जो है वो सिमिलर मिलेंगी, तो उसको सिमिलर मान करके आप इसको प्रिपेयर करिए। यकीन मानिए आपको जो है वो अब कंसिस्टेंसी में रखिएगा, कहीं ना कहीं आप अपने आप को प्रिपरेशन मोड में रखिएगा तो कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन जो है वो हो जाएगा। तो अपने आप को कंसिस्टेंसी में रखिए, माइंड को सेटअप करिए, मेंटली फिट रहिए, पेशेंस रखिए, क्योंकि अगर आप गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी चीज़ आपके हाथ में नहीं होती। तो कंसिस्टेंसी आप रखे रहिए, तभी आपका कल्याण होगा, तभी आपका कहीं एग्ज़ाम क्लियर होगा और तब जा कर के सब कुछ ओके होगा, ठीक है। Subject specific part is important. अगर आप टीचिंग एग्जाम की बात करें, जैसे आप टीजीटी और पीजीटी की बात करें, जिस भी पार्टिकुलर सब्जेक्ट से आप बिलोंग करते हैं, तो वहाँ पर कहीं ना कहीं आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक पार्ट का काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो अपने आप सब्जेक्ट स्पेसिफिक पार्ट को क्या करें, मजबूत करके रखें, चाहे DSSSB का एग्ज़ाम हो, चाहे आपका केवीएस का एग्ज़ाम हो, चाहे आपका एनवीएस का एग्ज़ाम हो, चाहे आपका EMRS का एग्ज़ाम हो, जब भी एग्ज़ाम आएगा आपका तैयार रहेगा। थोड़ा सा आपको जनरल पार्ट पर आपको तैयार करना है और जनरल पार्ट को भी तैयार करते रहिए, जो भी आएगा उसके अकॉर्डिंग आपको सेट लगाना है, उसके अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करना है और फिर आपको एग्ज़ाम क्या करना है, दे देना है, कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो सब्जेक्ट स्पेसिफिक पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको आप ठीक ठाक करिए, उसको सही करिए, आप कहीं ना कहीं जो है बहुत जल्द जो है वो सिलेक्शन के करीब पहुंच जाइएगा। तो सब चीज़ को रेडी रखना पड़ता है। अगर आप सब चीज़ को रेडी रखिएगा ना तो आपको घबराहट नहीं होगा, क्योंकि क्या होता है ना कि नोटिफिकेशन आ जाता है तो फिर हम लोग घबरा जाते हैं। इसलिए घबरा जाते हैं क्योंकि आ, हमारा सिलेबस कंप्लीट नहीं होता, हमारा सिलेबस पता नहीं रहता है, हमको आ, हमको कुछ पता ही नहीं रहता है, जिसके कारण से हम लोग कुछ कर नहीं पाते हैं। तो इस केस में आपको जो है सभी चीज़ों को जो है बहुत ही प्रॉपर वे में आप तैयार रखिएगा ना, तो अगर आप रेडी रहिएगा तो आपको उतना ज़्यादा जो है प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगा, ठीक है। तो आपको रेडी रखना चाहिए। फिर है be ready so much opportunities. बहुत सारा आप देख सकते हैं, बहुत सारा ऑलरेडी फॉर्म फिलअप हो गया है और एग्ज़ाम भी होने हैं और कुछ कुछ चीज़ें आने वाली है, ठीक है। और देखिएगा आपको इलेक्शन के ड्यूरेशन में बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि इंडिया में तो इलेक्शन में ही आपका होता है और तो कुछ होता नहीं है, ठीक है। तो और साथ ही साथ एक बात मैं ये भी ऐड करना चाहूँगा कि सीटेट का भी फॉर्म जो है आपका फिलिंग है, सीटेट 2024 आप किसी कारण से रह गए हैं अपने फॉर्म एक नंबर से दो नंबर से, या अगर आपको डाउट है कि आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं और आप सेंट्रल में आप ओबीसी में आइएगा कि नहीं, तो आप एक बार फिर से फॉर्म फिलअप कर दीजिए और अपना एक थोड़ा सा ठीक ठाक से मेहनत करिए और इसमें आप जो है क्या करिए 90 प्लस स्कोर कर लीजिए, ताकि कहीं पर भी फॉर्म फिलअप हो वहाँ पर आप किसी पार्टिकुलर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और उस केस में आपको जो है वो आपको जो है वो कंसीडर नहीं किया जा रहा है, तो इस केस में आप 90 प्लस रहिएगा तो आप सेफ जोन में रहिएगा, आराम से आप फॉर्म फिलअप। किसी का एटी होता है तो क्या होता है कि मतलब एटी टू मार्क्स होता है, जो भी होता है कि 55 मार्क्स पर आपको सिलेक्शन हो गया है, तो किसी किसी आप दूसरे स्टेट में जाइएगा तो वहाँ पर आपको जो है वो जनरल में काउंट किया जाता है। तो इस केस में आप फिर से फॉर्म फिलअप करके नहीं भरे तो इसको फॉर्म फिलअप कर दीजिए, क्योंकि इसको फॉर्म फिलअप करने के बाद और आपको इस क्रैक कर जाते हैं तो बहुत सारे टीचिंग अपॉर्चुनिटीज़ आपके सामने आ जाती है। तो ये सब कुछ कर ले ताकि जब भी अपॉर्चुनिटीज आए तो आप मतलब एक सर्टिफिकेट के चलते आपका जो है वो फॉर्म फिलअप ना कर पाए। तो ये सब मतलब फॉर्म फिलअप करके और आप एक अपना सीट निकाल लें। तो ये सब कुछ चीज़ें चल रही थी, मैं सोचा कि एक वीडियो बना करके आपको आपके साथ थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँ। तो अपने आप को रेडी रखिए, अपने आप को सारे चीज़ों को टॉपिक तैयार करके रखिए, ठीक है, ताकि आप एक से एक एक सीट अपना निकाल लें और एक सीट निकाल करके अपना जो भी जॉब है आपका, जो भी ड्रीम जॉब है वो जल्दी से जल्दी आपका जो है वो फुलफिल हो जाए और 2024 आपके लिए बहुत लकी हो और आप जल्दी से जल्दी जॉब ले और अपने लाइफ के नेक्स्ट पड़ाव में इंटर करें, ठीक है। तो यही सब कुछ बातें थी। आप ही की तरह मैं भी एक एस्पिरेंट हूँ, अभी तक मेरा भी कहीं पर सिलेक्शन नहीं हुआ है, मैं भी इसी तरह से तैयारी कर रहा हूँ। देखिए क्या पता कहाँ पर मेरा सिलेक्शन लिखा है, तो आप भी पेशेंस के साथ लगे रहिए, आपका भी सिलेक्शन कहीं ना कहीं हो ही जाएगा अगर आप लगे रहते हैं तो, ठीक है। मेरा मैंने भी B P S C T three point zero में सिक्स टू एट के लिए मैथ साइंस से दिया था, तो मेरा भी एग्ज़ाम अच्छा गया है। बट डाउट है कि वही कुछ और मतलब चर्चाएं हैं कि लीक है वगैरह वगैरह है, तो डाउट भी है कि सिलेक्शन होगा कि नहीं। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, मेरा काम है एग्ज़ाम देना, बाकी मैं तो रोक नहीं सकता हूँ ना। तो देखिए होने के लिए क्या होता है, तो आप इसी तरह से पेशेंस रखिए और पेशेंस रख करके अपना तैयारी करिए, क्योंकि आपको पेशेंस रखना ही होगा। और जो भी अपॉर्चुनिटीज आ रही है उसको लिए अपने आप को अच्छे से प्रिपेयर करिए और जल्दी से जल्दी आप अपना एक सिलेक्शन लीजिए, ठीक है। DSSSB की भी वैकेंसी बहुत ही अच्छी खासी है, अच्छे से तैयार करिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को देखिए, आपका सिलेक्शन कहीं ना कहीं हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लगे रहिए और होली भी है, थोड़ा सा एंजॉय भी करिए और ऐसे ही छोटी छोटी वीडियो लाता रहूँगा और कुछ कुछ प्लान करता हूँ, देखता हूँ कुछ मैथमेटिक्स सेक्शन से रिलेटेड जनरल पार्ट के लिए DSSSB का जो एग्ज़ाम है वो मैं कुछ लाऊँ, ठीक है। सोचता हूँ बहुत कुछ करने के लिए लेकिन नहीं कर पाता हूँ। रीज़न है कि थोड़ा सा मैं भी प्रिपरेशन करता हूँ तो और भी बहुत सारी कामें हो जाती हैं तो वो नहीं कर पाता हूँ, तो मतलब फुल टाइम नहीं दे पाता। तो एक बार सिलेक्शन हो जाए तो मैं भी कोशिश करूँगा कि मैं भी बहुत कुछ यूट्यूब पर करूँ आपके लिए, आपके प्रिपरेशन के लिए। तो मैं भी कहीं ना कहीं इंतज़ार में हूँ कि जल्दी से कहीं एक फाइनली सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। बाकी देखिए आगे आगे होता है क्या। तो वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपका कुछ कमेंट रह गया है अगर मैं उसका जवाब दे पाऊँगा तो मैं आपको जवाब दे दूँगा, ठीक है। उसमें कमेंट कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर जो भी मेरे को प्रिपरेशन से रिलेटेड जो भी मेरे को चीज़ें मिलती है, पीडीएफ हो गया, कुछ इन्फॉर्मेशन हो गया, लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हो गया, जो भी मेरे को मिलता है मैं उसको क्या कर देता हूँ, शेयर कर देता हूँ, ताकि आप जो भी लोग, जितने लोग भी मेरे से जुड़े हुए हैं, आपका कोई भी इन्फॉर्मेशन जो है मिस ना हो। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। पेशेंस रखिए, मुस्कुराते रहिए, तैयारी करते रहिए, आपकी तैयारी कहीं ना कहीं काम जरूर आएगी और आपका सिलेक्शन कहीं ना कहीं ज़रूर होगा, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम और wish you a happy Holi in advance. आपको होली की बहुत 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 शुभकामनाएं, अग्रिम शुभकामनाएं। Thank you friends.